Good morning class. So हमने आपका चैप्टर थर्टीन स्टार्ट करा था right which is verb right so हमने वर्ब में पढ़ा था जो आपके वर्ब होते हैं वो क्या करते हैं आपके एक्शन वर्ड्स को और आपके आपके एक्शंस को और डूइंग वर्ड्स को बताते हैं, ठीक है? और हमने आपको ए और बी एक्सरसाइज करने को भी दी थी, राइट? सबको पता है ये चीज़? नाउ अब हम क्या करेंगे, आगे का पोर्शन पढ़ते हैं वर्ब्स का। Words that denote being in a state. अब हमने क्या पढ़ा, हमें जब वर्ब्स के बारे में इंफॉर्मेशन पता करनी थी तो हमने तीन चीज़ देखी थी। First is doing words, second one is words that denote being in a state और situation, and third one is words that denote belongings और possession. तो हम स्टार्ट करेंगे उसके सेकंड पार्ट से, words that denote being in a state और situation. To be, to be is a verb that tells us the state of a person and what kind of situation, what kind of situation she or he is in. Okay, तो टू बी एक ऐसा वर्ड वर्ब होता है जो क्या बताता है, उस पर्सन की स्टेट बताता है और वो किस कंडीशन में है वो हमें, या फिर किस सिचुएशन में है वो हमें बताता है। Okay, such words are also called called stative verbs. Okay, sorry, उन वर्ब्स को हम क्या बोलते हैं, स्टेटिव वर्ब्स, वर्ब्स भी बोलते हैं, precisely because they state the condition of noun. और हम उन्हें स्टेटिव वर्ब क्यों बोलते हैं, क्योंकि वो स्टेट ऑफ कंडीशन बताते हैं उस नाउन की। ओके, नाउ एग्जांपल देखते हैं। द बेबी इज हैप्पी, तो वो बेबी कैसा है, नाउन, द बेबी तो नाउन है आपका, राइट? और वो कैसा है, हैप्पी है। ओके, वो कैसा है, हैप्पी है, तो वो क्या है, उसकी स्टेट है, ठीक है। लेकिन इसमें आपका वर्ब क्या हुआ, इज है। Okay, now I am very tired, तो वो क्या है, बहुत ज़्यादा थका हुआ है। तो आई है वो क्या है, नाउन है। एम क्या है इसमें आपका, आपका स्टेटिव वर्ब हुआ, ठीक है, और वो कैसा है, थका हुआ है, ठीक है। And the third one is where are you, मतलब तुम कहाँ पर हो। ओके, इसमें क्या है, आर आपका स्टेटिव वर्ब है।
ओके, ये चीज़ सबको समझ में आई, राइट? तो सी एक्सरसाइज क्या है आपका? होमवर्क है बुक में। फर्स्ट पार्ट मैं आपको क्वेश्चन समझा के फर्स्ट पार्ट इसका करा देती हूँ, बाकी के आपको खुद करने हैं। Underline the verbs of the following sentences. In sentence में आपको क्या करना है? वर्ब्स को अंडरलाइन करना है। फर्स्ट क्या है? My sister and my friend Jasmine are going with me. मतलब मेरी सिस्टर और जो मे-, मेरी फ्रेंड है जैस्मिन, वो मेरे साथ कहाँ जा रहे हैं? कहीं भी जा रहे हैं, मतलब जा रहे हैं। ओके, अब इसमें हमें क्या बताना है? वर्ब क्या है? तो आप यहाँ देख रहे हैं आर, सबको दिख रहा है, ठीक है। तो ये क्या है आपका? स्टेटिव वर्ब है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आएगा? आर को आप अंडरलाइन कर लेंगे। क्या करेंगे हम? आर को अंडरलाइन कर लेंगे। ओके, बाकी की एक्सरसाइज आप खुद करेंगे, ठीक है क्लास। ओके, नाउ हम देखते हैं words that denote belongings और पोजेशन। और जो वर्ड्स हैं वो क्या कर रहे हैं? डिनोट करते हैं बिलोंगिंग को या फिर पोजेशन को, मतलब जो बताते हैं किसी चीज़ पे किसी का अधिकार, ठीक है। To have is a, to have is a belonging verb tells us what a noun has और possess, possesses. Okay, now जैसे कि हमने पढ़ा था ऊपर क्या था? टू बी वर्ब था, जो क्या बता रहा था? स्टेट बता रहा था और सिचुएशन बता रहा था। नाउ यहाँ पे क्या है? टू हैव एक वर्ब है जो क्या बता रहा है? उसका पोजेशन बता रहा है, ठीक है। नाउ एग्जाम्पल देखते हैं, ठीक है। नाउ एग्जाम्पल में देखिए, I have a terrible cold, मतलब मुझे क्या है? टेरिबल कोल्ड है, मतलब बहुत गंदा जुकाम है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है? हैव क्या बता रहा है? पोजेशन बता रहा है, मतलब मुझे है वो, ठीक है, मेरा उस पे अधिकार है, ठीक है, जुकाम का मुझ पे अधिकार हो गया ना, राइट। तो वो क्या है? हैव क्या शो कर रहा है यहाँ पे? उसका पोजेशन शो कर रहा है। ओके, नाउ देखिए सेकंड सेंटेंस देखिए, इसमें क्या है वो? You have such a beautiful house, मतलब यहाँ पे क्या है? हैव है ना, यू हैव, तो हैव क्या हुआ आपका? पोजेशन शो कर रहा है, और किस चीज़ का पोजेशन शो कर रहा है? एक बहुत ही खूबसूरत घर का। ओके, नाउ नेक्स्ट देखिए, An ocean has a variety of sea creatures on in it. ठीक है, तो यहाँ पे क्या है, हैज किसका पोजेशन शो कर रहा है, सी, सी क्रिएचर्स का, जो किसमें है, ओशियंस में है। तो आपने यहाँ पे क्या देखा है, इन तीनों ही सेंटेंसेस में हैव और हैज क्या है, वो बता रहे हैं पोजेशन किसी चीज़ का, और वो क्या है, वर्ब है। ठीक है, वो वर्ब बता रहे हैं पोजेशन किसी चीज़ का। ओके, नाउ एक्सरसाइज डी पर आते हैं। ये भी आपका क्या है, होमवर्क है जो आपको बुक में करना है। क्वेश्चन पढ़ते हैं, fill in the appropriate form of verb to be, to have and to do. Now इन तीनों वर्ब का हमें क्या करना है, अप्रोप्रिएट फॉर्म हमें लिखना है। अब आपने ऊपर देखा टू बी का क्या फॉर्म था, इज एम एंड आर. ठीक है, वॉज वर भी होता है, पास्ट टेंस में आता है। टेंसेस हमने अभी नहीं पढ़े हैं, वो हम आगे पढ़ेंगे। ठीक है, एंड यहाँ पे टू हैव का क्या था, हैज और हैव। ठीक है, तो आपको क्या करना है, इन सब में वो फिल करना है। नाउ हम फर्स्ट पार्ट करते हैं एंड बाकी के आपको करना है। Dash you, dash you know where Mister Thakran lives, मतलब तुम्हें पता है, uh, वो क्वेश्चन पूछ रहा है कि क्या तुम्हें पता है कि मिस्टर ठाकरन कहाँ रहते हैं। तो हम क्या क्वेश्चन क्या करेंगे इसमें, ठीक है। तो अब आप इसमें देख सकते हैं कि इसमें पोजेशन तो हो नहीं सकता, क्योंकि ठाकरन जहाँ पे रह रहे हैं वहाँ पे उनका अधिकार थोड़ा ना है, राइट। वो तो उनके पास एक घर है इसलिए वो रह रहे हैं, राइट। ये चीज़ सबको समझ में आ गई। और ना ही वहाँ पे हम स्टेट और सिचुएशन के बारे में बता रहे हैं, क्योंकि स्टेट तो क्या होती है, हैप्पी या फिर सैड है। ये चीज़ समझ में आ गई सबको, राइट? राइट, सबको समझ में आ गई। तो अब इसमें हम क्या करेंगे, इन तीनों के हम फॉर्म लिखेंगे। अब देखिए फर्स्ट में हम क्या लिख सकते हैं, is you know where Mister Thakran lives, नहीं, कोई सेंटेंस नहीं होगा। ठीक है। Have you know where Mister Thakran lives, नहीं हुआ। हमने हमेशा देखा है अगर कहीं हमें क्वेश्चन what या फिर वेयर इन सब में यूज़ नहीं करना होता है तो हम क्या करते हैं, डू और डस का यूज़ करते हैं। ठीक है, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, do you know where Mister Thakrins live. तो हमने क्या यहाँ पे टू do form use करी है और उसकी क्या फॉर्म यूज़ करी है हमने? Do form. ठीक है, हमने डू को यूज़ करा है क्योंकि यहाँ पे डज नहीं आएगा, यू के साथ हमेशा एस और ई एस नहीं आता है। ये चीज़ सबको याद रखनी है। ठीक है क्लास, ओके। सो बाकी के पार्ट्स आप खुद करेंगे। ठीक है, ये मैं यहाँ से इरेज कर देती हूँ। ओके, नाउ हम करते हैं इसका, अ, इस एक्सरसाइज के बाद वाला portion complete. The difference, the different form of verb to be and to have in the present tense are given in this table. Now आपको वर्ब्स की क्या थी, आपको फॉर्म्स नहीं पता थी ना, तो वो हम यहाँ पर देखेंगे। टू बी की फॉर्म क्या होती है, सॉरी, तो आप यहाँ पे देखेंगे टू बी की फॉर्म क्या होती है एंड यहाँ पे टू हैव की, सिंगुलर एंड प्लूरल। ठीक है, ये तो हम सबको पता है कि हम क्या देखते हैं, सिंगुलर प्लूरल अलग-अलग देखते हैं। ठीक है, first, second and third person. First person कौन था? जो बात कर रहा है, मतलब मैं यहाँ पर फर्स्ट पर्सन हूँ। सेकंड पर्सन कौन है? जिससे मैं बात कर रही हूँ, मतलब मैं आपसे बात कर रही हूँ, तो आप क्या हैं? सेकंड पर्सन है। एंड मैं किसके बारे में बात कर रही हूँ, मान लीजिए मैं किसी थर्ड पर्सन के बारे में बात कर रही हूँ, जैसे राम, तो राम क्या हुआ आपका? थर्ड पर्सन हुआ। ठीक है, क्योंकि राम हम दोनों के बीच में अभी नहीं सुन रहा है हमारी बात, हम जिसके बारे में बात कर रहे हैं वो है राम। तो आपका राम, राम क्या हुआ आपका? थर्ड पर्सन हुआ। नाउ फर्स्ट पर्सन में अगर सिंगुलर में हम यूज करते हैं तो क्या आता है? I am आता है। बी फॉर्म में क्या लगाएँगे हम? I am. Plural में क्या लगाएँगे? You R. M किसके साथ में आता है? सिंगुलर। प्लूरल का मतलब एक से ज्यादा, तो हम क्या लगाते हैं? आर। सबको पता है ये चीज। सेकंड पर्सन के लिए हम क्या यूज करते हैं? You use करते हैं। क्या यूज करते हैं हम? यू। तो हम उसके साथ में क्या लगाते हैं? आर लगाते हैं, चाहे वो सिंगुलर हो या फिर प्लूरल हो। ये आप पहले भी पढ़ चुके हैं, अगर नहीं याद है आपको Yes, ये आपने पढ़ा है चैप्टर नंबर नाइन प्रोनाउन में। अगर आपको ये चीज़ें याद नहीं हैं तो चैप्टर नाइन का एक बार वीडियो मेरा देखिएगा, ठीक है, उसके बाद ही पढ़िएगा। पर्सन क्या होगा आपका? ही she it. तो सिंगुलर में वो क्या लेता है? इज लेता है। एंड प्लूरल में दे होता है तो वो क्या लेता है? Are. Okay, now to have के लिए हम क्या यूज़ करेंगे? सिंगुलर में आई के साथ have, you के साथ भी have, and now second में यू के साथ have and plural में भी हैव, ठीक है। इन सब में हमने अभी तक क्या यूज़ करा है? हैव। लेकिन जब हम थर्ड पर्सन यूज़ करते हैं तो हम क्या यूज़ करेंगे? ही she it के साथ में हैज़। तो आपको सिर्फ इसमें याद रखना है कि हम क्या यूज़ करेंगे यहाँ पे, आपको क्या याद रखना है यहाँ पे कि जब भी थर्ड पर्सन हम यूज़ करते हैं ही she it, तो हम क्या यूज़ करेंगे यहाँ पे? तब हम यूज़ करेंगे हैज़ का, वरना हमेशा have use आता है, ठीक है। ही she it के साथ में हैज़ आता है, बाकी सबके साथ में क्या आएगा? हैव आएगा, ठीक है। लेकिन is M R का आपको याद रखना है। यू के साथ में और दे के साथ में क्या आएगा? आर आएगा। आई के साथ में एम आता है, ही she it के सामने इज आता है। Okay, now do remember that. First point क्या है? Most verbs are action words that tells us what people, animals और things are doing. Now most verbs क्या होते हैं? एक्शन वर्ड्स होते हैं जो क्या बताते हैं? लोग, जानवर और थिंग्स क्या कर रही हैं। Second, the state of person is denoted by the verb to be. This is also called stative verb. और जो स्टेट ऑफ पर्सन क्या बताते हैं, कौन सा वर्ब बताता है? टू बी वर्ब बताता है, जो ये है। और वो क्या होते हैं? स्टेटिव वर्ब भी उन्हें बोला जाता है, ठीक है। ओके, नाउ थर्ड देखिए, to have is a belonging verb tells us what a person has. Now to, uh, जो टू हैव वर्ब होता है वो क्या होता है? बिलोंगिंग वर्ब होता है, जो क्या बताता है कि एक पर्सन के पास क्या है, ठीक है क्लास, ये सबको समझ में आया। नाउ आपका एक होमवर्क है, वो क्या है?
आपको ये सी और डी एक्सरसाइज तो करनी ही है। नाउ लेट्स प्रैक्टिस आपको करने हैं। ये क्या है आपका सेंटेंस रीअरेंजमेंट है, ये आपको करनी है बुक में। किसमें करनी है? बुक में करनी है। एंड नेक्स्ट वीडियो में मैं नेक्स्ट चैप्टर के साथ में ये आपको बताऊंगी कि आपको रीअरेंजमेंट कैसे करना होता है, ठीक है। लेकिन फिर भी आप एक बार ट्राई करिएगा, मैं देखना चाहती हूँ कि कितने बच्चे सही कर पाते हैं। ओके क्लास, सो कोई भी डाउट आता है आपको तो प्लीज़ मुझे कांटेक्ट करिए। एंड अगर कोई आप सजेशन दे सकते हैं पेरेंट्स से, अगर पेरेंट्स कोई सजेशन दे सकते हैं वीडियोस के लिए तो प्लीज़ कमेंट करिएगा और मुझे बताइएगा। Thank you so much.